खास करके ये तो हुई धूप से बचाने की बात, और पशुशाला के निर्माण में भी अब आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसा आप देख रहे हैं कि जो बिहार कृषि विश्वविद्यालय का ये जो पशुशाला है, इसमें छत की ऊंचाई आप देखेंगे तो छत की ऊंचाई नॉर्मल से कम से कम सात से आठ फीट अधिक है। तो ऐसा करने से एस्बेस्टस का जो गर्म भाग होगा उससे रिफ्लेक्ट होके उसका जो असर होगा गर्मी का वो सीधे पशुओं के शरीर पर नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज़ है कि जो हवादार पोर्शन है, जहां अगर धूप सीधा प्रवेश होता है तो आप उससे बचाव अवश्य करें और ख़ास करके गर्मी के मौसम में स्वच्छ जल का प्रबंधन इस प्रकार करें कि पशुओं को उनके उत्पादकता के अनुरूप, अर्थात अगर एक लीटर पशु दूध करती है तो कम से कम तीन से पाँच लीटर पानी की आवश्यकता उसको होती है, तो उसके अनुरूप स्वच्छ जल करीब करीब 50 लीटर से 75 लीटर के करीब पशुओं को स्वच्छ जल गर्मी में आवश्यकता होती है, तो उसका व्यवस्था करें। और खाने पीने में भी आपको प्रबंधन करने की ज़रूरत है कि हरा चारा अगर उपलब्ध है तो आप सूखा चारा और हरा चारा मिश्रित करके दें, अगर उपलब्ध नहीं है तो दाना और इसके साथ थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इसको दो से तीन से चार बार बांट के दें। और गर्मी की अवस्था में आजकल जो आईसीआर के द्वारा नई एडवाइजरी जारी की गई है, संभव हो सके तो पशुओं के शरीर की धुलाई कम से कम तीन से चार बार करें। जो पुराना कंसेप्ट था कि अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो पशु, जो हमारे पशुपालक भाई थे वो अपने पशुओं को नहलाते नहीं थे, लेकिन जो ये जो लू के समय जो हाइपरथर्मिया होता है, इस समय जितना आप अपने पशुओं के शरीर पर ठंडे जल का प्रयोग करेंगे, उसकी धुलाई करेंगे, तो टेम्परेचर को कम करने में वो काफ़ी सहायक होता है।